We're not your enemy.
स्वागत है दोस्तों SUMiT GUPTAGAMiNG में। god of war ragnarok का पहला gameplay आप लोग के लिए लाया हूँ। जैसा आप लोग देख रहे हैं क्रेटोस कुछ सोच रहा है। मेरे ख्याल से ये जो शुरुआत है god of war ragnarok का, जो god of war game जो ps4 के लिए लॉन्च किया गया था, उसके स्टोरी को कंटिन्यू करके बनाया गया है। इसके बाद का gameplay आने में कुछ टाइम लग सकता है दोस्तों, क्योंकि जैसा आप लोग को पिछले unboxing वीडियो में बताया था कि setup अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ है, तो setup कंप्लीट मेरे एक दो दिन में होने वाला है। आज संडे पहला पूजा था तो आज तो खेला ही नहीं, तो सोच रहा हूँ कि setup करने के बाद ही खेलूँ और उसके बाद game प्लेज आप लोग को दिखाऊँ। तो ये gameplay कल रिकॉर्ड किया था unboxing वाले दिन, और जैसा आप लोग देख रहे हैं वो जो तीर क्रेटोस जो है उसको जो वो शार्प कर रहा है अपने नाइफ से दोस्तों, उसका भी इफेक्ट controller से आपको महसूस होगा। जो ps5 जिसके पास है या जो कभी खेल चुके हैं तो महसूस कर सकते हैं कि एक एक चीज़ आपको ps5 महसूस कराता है। PS2 में क्या होता था कि जो controller वाइब्रेशन था वो एक समय काफ़ी तेज़ बस आपको महसूस कराता था, लेकिन इसमें क्या है कि हर एक सीन, हर एक मोमेंट आपको सेम तरीके से महसूस कराएगा। अगर आपको ज़रा सा भी टिकल हो रहा है तो आपका जो controller है वो वैसे ही रिस्पॉन्स करेगा। ये है अट्रियस, ये क्रेटोस का बेटा है। God of War 1 2 3 में ये नहीं था, जो god of war PlayStation 4 के लिए आया था उससे इसको इंट्रोड्यूस किया गया, और ragnarok में भी है।
What's next?
और आपको पता ही होगा कि ragnarok में ओडिन, थॉर ये सब विलन है दोस्तों, मेन बॉसेस है। तो इसके बाद के game प्लेज मेनली बॉसेस पे फोकस करूंगा मैं, और सारे जो आइटम्स हैं वो कलेक्ट करने की कोशिश करूंगा।
I'll get them ready.
काफ़ी सारे चैलेंजेस भी है god of war ragnarok में, आप लोग को धीरे धीरे दिखाऊंगा सारी चीज़ें। जैसे ही god of war कंप्लीट होगा उसके बाद कोई दूसरा game ट्राई करेंगे हम लोग। अगर आप लोग चाहते हो कि आ, मिक्स करके मैं game प्लेस डालूं तो कमेंट्स में मेंशन करना, और game का साउंड और मेरा वॉइस का साउंड कैसा आ रहा है इसके बारे में भी बताना। नेक्स्ट टाइम पे अगर कुछ इशू होगा तो वो हम लोग ठीक कर लेंगे। अभी gameplay जैसा आप लोग देख रहे हैं अब शुरू होने वाला है, जो एक्चुअल हम लोग का गेमिंग एक्सपीरियंस है वो शुरू होगा। जैसा कि मॉन्टेज में आप लोग ने देखा था, फ्रेया फ्रेया के बेटे को क्रेटोस ने मारा है, उसी का वो अभी आएगी बदला लेने के लिए दोस्तों।
god of war one में शायद ओलिम्पस विलन था, यानी मेन boss, और god of war टू में I think Ares main boss था। पता नहीं, मैं कंफ्यूज हूँ दोस्तों, मुझे याद नहीं है। पंद्रह साल, लगभग पंद्रह साल पहले की बात है। god of war मैं थ्री जो है खेल नहीं पाया, क्योंकि उस समय पी एस टू को थ्री सपोर्ट नहीं कर रहा था। पी एस पी पे आया था और उसके बाद पी एस थ्री पे आया था, और वन और टू ही अवेलेबल था हमारे पी एस टू के लिए। मेरा पी एस टू अभी भी मेरे पास है दोस्तों, वर्क नहीं करता है। उसके सारे गेम्स के कलेक्शन, सारे ओरिजिनल game के कलेक्शन अभी भी मेरे पास है। किसी दिन शेयर करूँगा आप लोगों से। यहाँ पे अट्रियस कुछ देख रहा है और क्रेटोस से छुपा रहा है, आगे पता चलेगा क्या है वो। क्रेटोस पूछ रहा है तैयार हो? उसने नॉड करके बोला हाँ। जैसा आप लोग बग्गी देख रहे हैं, बग्गी में दो वुल्फ है दोस्तों, दोनों लड़की है, I mean to say gender female है दोनों का। सर्वाइविंग फिम्बल विंटर, ये है हमारा पहला चैप्टर दोस्तों। आर बटन देखने के लिए और ट्रिपल लाइन का जो बटन है कैमरा सेटिंग्स को एक्सेस करने के लिए, यहाँ पे वो दिखा रहा है हम लोगों को।
I hope Fenrir got some sleep. Maybe he'll be ready to eat when we get home.
अभी हम लोग जा रहे हैं अपने घर स्टेफ की तरफ।
Sick, Atreus.
I know.
जो बग्गी है वो मैं कंट्रोल कर रहा हूँ दोस्तों, जैसा आप लोग देख रहे हैं।
He was a little better yesterday.
राइट लेफ्ट आप कर सकते हो।
Until he If he keeps eating, I'm not giving up on him.
ग्राफिक्स के बारे में आप लोग कमेंट से बताओ दोस्तों। ये एक्सपीरियंस आपको पीसी गेमिंग में कभी नहीं मिल सकता है। ये एक्सपीरियंस आपको कंसोल game में ही मिलेगा, वो भी PS5 में। एक्सबॉक्स वन इसके सामने कुछ भी नहीं है।
Yes.
और हम लोग सभी जानते हैं कि माइक्रोसॉफ्ट ने भी शायद अनाउंस कर दिया कि अब एक्सबॉक्स जो है वो बंद कर देंगे और सिर्फ एक ही कंसोल हम लोग के पास रहेगा, वो है
Is it hurt?
Steve is not far.
playstation. फ्रेया आ चुकी है दोस्तों, तैयार हो जाइए एक धांसू game के लिए। फैल्की उसने कहा और वो एक फैल्कन बन गई। यहाँ पे शील्ड क्रेटोस का, यहाँ पे मैं डॉच किया उसको एल वन बटन से, जैसा स्क्रीन पे आप लोगों ने देखा।
She wouldn't give up that easy, would she?
She never does. Stay alert.
L button का यूज़ करने बोल रहा है, मतलब ऑब्जेक्ट से हम लोग जो है दाएं बाएं कर सके स्टीयरिंग। और यहाँ पे फ्रेया फिर से,
Got you.
ये बैलेंस मोड पे खेल रहा हूँ मैं दोस्तों। इसमें तीन चार मोड है, आई I guess पांच मोड है टोटल। सबसे पहला मोड है जिसमें कॉम्बैट बहुत कम मिलेगा आपको, स्टोरी का एक्सपीरियंस ज़्यादा। और दूसरा में थोड़ा कॉम्बैट भी ज़्यादा मिलेगा और स्टोरी का एक्सपीरियंस भी। और तीसरा में है कि कॉम्बैट लेवल जो है वो आपका आ, अच्छा रहेगा और साथ में स्टोरी का भी एक्सपीरियंस ले सकते हैं। उसके बाद हार्ड मोड, जैसे god of war मोड एक है, यहाँ पे डिफेंड कर रहे हैं दोस्तों रेट और राइट और लेफ्ट से।
और यहाँ पे पीछे फेंक दिया, आरटीएस को वापस लिया बग्गी में। एक्सपीरियंस काफ़ी धांसू दोस्तों, आप एकदम हुक हो जाओगे। अगर आप एक बार खेलने लग गए तो मुझे नहीं लगता कि दो तीन घंटा खेलने के बाद ही आप उठोगे अपने कुर्सी से।
Oh no!
और टीवी से मैं अपने जो यूएसडी टीवी से ज़्यादा खेलना नहीं चाह रहा हूँ क्योंकि प्रॉब्लम हो जाता है। मान लीजिए घर पे बेटी है, उसको भी टीवी देखने का काफ़ी शौक़ है, तो ठीक नहीं लगता, इसलिए गेमिंग मॉनिटर भी मैंने ऑर्डर किया था और मेरे ख्याल से वो डिलीवर हो जाएगा आज या कल।
Please don't make me do this!
तो setup करूँगा स्टूडियो अपना एक छोटा सा। मेरा एक सपना था गेमिंग स्टूडियो का दोस्तों, वो भी बहुत जल्द मैं पूरा करूँगा। कुछ बचपन के शौक़ दोस्तों जो अभी पूरा कर रहा हूँ। ये वाला gameplay सिर्फ आप लोगों को एक आइडिया देने के लिए मैं अपलोड किया दोस्तों कि क्या ग्राफिक्स हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं PS5 gaming में, और सारे गेम्स में मुझे लगता है ऐसे ही ग्राफिक्स हम लोग को मिलने वाले हैं। और इसके बाद के जो भी game प्लेज आएंगे वो डायरेक्टली बॉसेस पे फोकस होंगे दोस्तों।
Safe. You made it.
Let us go home.
हम लोग कैसे हर boss से लड़ते हैं, कौन-कौन से बॉसेस ragnarok में है।
Becky, Vanna, up.
तो आप लोग भी कुछ अगर कमेंट करना चाहो कि आप लोग को कैसा वॉक थ्रू देखना पसंद होगा या कैसा वीडियोस आप लोग इस game में या आने वाले जो भी गेम्स है उसमें आप लोग अगर बॉसेस gameplay फोकस देखना चाहते हो या
I'm sorry I couldn't take the shot. Loki should let it go. You saved her life.
There is no letting that go.
स्टोरी पूरी देखना चाहते हो तो कमेंट्स में बताना, उसी हिसाब से मैं अपलोड करूँगा वीडियोस।
Yeah.
और यहाँ पे हम लोग अब घर की तरफ जा रहे हैं।
I guess killing Baldur really did bring on Fimbulwinter.
फ्रेया को हम लोगों ने ख़त्म कर दिया है।
I stopped snowing after that day. Think it's ever gonna get better?
हम्म, पहला एक्सपीरियंस मेरा जब कल मैं unboxing के बाद ट्राई कर रहा था दोस्तों, मैं बता नहीं सकता हूँ कि मैं उस समय क्या महसूस कर रहा था।
The worst is still ahead of us. We must be strong.
काफ़ी मज़ेदार लगता है दोस्तों बड़ी स्क्रीन में खेलना, एक अलग ही फीलिंग आती है। और सच बता रहा हूँ, sf4 से तो ज़बरदस्त फीलिंग आती है दोस्तों। sf4 तो एकदम मतलब एक मतलब ज़बरदस्ती का ढो रहा था मैं दोस्तों इतने इतने दिनों से। आ, और लास्टली मैं बोला कि ना अब मुझसे नहीं होगा, इसलिए sf4 को अब हम लोगों ने लात मार दी है दोस्तों।
I got it.
मुझे लगता है आने वाले दिनों में आप लोग भी लात मारेंगे उस game को, क्योंकि उस game में कुछ रहा ही नहीं दोस्तों। sf4 टीम निकम्मे है, कुछ कर नहीं सकते हैं। gameplay, गेम्स या जो टैक्टिस है, जो प्लेयर्स है, जो हम लोग को सुविधा होनी चाहिए खेलने में, वो, वो सुविधा बिल्कुल नहीं मिलती है।
I will get the beacon.
एक टॉर्चर मिलता है sf4 से, जो कि अब थैंकफुली मैंने तो बंद कर दिया है, मेरे साथ बहुत बहुत लोगों ने बंद कर दिया है।
और आने वाले दिनों में मुझे लगता है कि काफ़ी लोग बंद कर देंगे sf4 खेलना और इन्जॉय करेंगे दूसरे गेम्स। मुझे पहले भी कितने सब्सक्राइबर्स ने बोला था कि दूसरे गेम्स लाओ चैनल पे, तो शुरुआत अब कर दिया दोस्तों। आशा करता हूँ ये gameplay पसंद आया होगा। कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा जो जो मैंने आपसे बात पूछा है। फिर मिलूँगा नई वीडियो के साथ। Bye bye.